दायन विसाही कारोप लगाकर महिला को कराई उठक बैठक पिरित्ता के सिकायत पर 15 लोग बने नामज़त आरोपी अजाद सिपाही में आपका स्वागत है मैं हूँ चंदर प्रकास कटकम सांडी थाना छेत्र के पिचरी गाउम में एक महिला फरजाना खातुन को कान पकड़ कर उठक बैठक कराने का विडियो वायल होने के बाद महिला ने कटकम सांडी पुलिस से सिकायत की है कटकम सांडी पुलिस ने तुरित कारवाई करते हुए घटना कर्म की जानकारी लिए और 15 लोगों पर नामज़त प्रात्मी की दर्ज की प्रात्मी की में महिला मंडल के सतस्य को भी आरोपी बनाया गया है कटकम सांडी थाना छेतर को दिये गया वेतन में कहा गया है कि सकील अक्तर उसकी पतनी आर्जु खातून, सकीला खातून, सकीना खातून, चांदनी खातून तथा नगमा खातून एवं नाजमी परवीन आई है और डानड विसाही कारहुप लगाते हुए मारपिट किया तथा घर से इट पत्थर से हमला कर दिया मारपिट होने के बाद महिला समोह की उपस्ति में पंचायत किया गया पंचायत में सकील अक्तर क्रांती देवी, सकीला खातून, सकुंतला देवी, पूनम देवी, जस्वा देवी एवं सकीला खातून सहित 10 से 15 महिला समुह के लोगों ने जवरन जुटारों प्लाकर दोसी ठहराते हुए 10,000 रुपे जुर्माना देने की बात कही और पैसे नहीं दिये जाने पर परतारित करते हुए 100 बार कान पकड़कर उठक बैठक कराई इस क्रम गाउं के ही नवसाद आलम एवन तौफिक अक्तर ने वीडियो बना कर सोसल मीडिया पर वारल कर दिया सोसल मीडिया में वारल होने के बाद फरजाना ने आवेदन देकर नयाय की गुहार लगाई इधर कटकम सांडी पुलीस ने फरजान खातुन के आवेदन पर डायन भूत अधिनियम नामज़त प्रात्मे की दर्ज की है इस बाद कटकम सांडी थाना पुलीस अरुन कुमार रवानी ने घटना की पुष्टी करते हुए कहा की घटना हुई है पिडिता के आवेदन पर प्रात्मे की दर्ज की गई है जाँच परताल चल रही है दोसियों पर सक्स कानूनी कारवाई की जाएगी